नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तारीख है आज आपकी 14 नवंबर 2021। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट हैं इनके करके सभी की बात करते हैं। पहली न्यूज़ है आपकी कि आज तय होंगे शिक्षक पात्रता परीक्षा के केंद्र। प्रयागराज से न्यूज़ है, कल भी हमको ये न्यूज़ देखने को मिली थी। इसमें न्यूज़ में ये लिखा है कि यूपी टेट के लिए जो केंद्र है वो शनिवार को तय किए जाएंगे। इससे पहले उत्तर प्रदेश परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव ने सभी जिला विद्यालय निरीक्षक जो है उनसे परीक्षा केंद्र निर्धारित कर सूची जो है वो मांगी थी। इसमें कुछ जिले जो हैं उन्हें आज सूची उपलब्ध कराई है, जिसके कारण परीक्षा केंद्र का निर्धारण अभी जो है वो नहीं हो सका है। इस परीक्षा में शामिल होने के लिए कुल इक्कीस दशमलव छह दो लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। इसमें प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर के परीक्षार्थी जो है वो शामिल हैं। 28 नवंबर को दो पालियों में परीक्षा होगी। प्राथमिक और उच्च प्राथमिक दोनों स्तर की परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए आवेदन लिए गए थे, दोनों की परीक्षा होगी। अगली न्यूज है कि 2021 में प्रोन्नत जो छात्र हैं उनको फिर मौका, तो 2022 की हाई स्कूल इंटर परीक्षा में निःशुल्क हो सकेंगे शामिल। छात्र छात्राओं को 2021 का ही प्रमाण पत्र और अंक पत्र मिलेगा। प्रदेश सरकार ने छात्र हित में बड़ा फैसला लेते हुए 2021 में कोरोना काल में बिना परीक्षा प्रोन्नत हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के जो छात्र छात्राएं हैं उनको 2022 की बोर्ड परीक्षाओं में निःशुल्क जो है वो शामिल होने का एक और मौका जो है वो दिया है, उसी के बारे में यहाँ पर लिखा है। अगली न्यूज़ है कि चुनाव में शिक्षकों की ड्यूटी जो है वो जायज। इलाहाबाद हाईकोर्ट के दो जजों की खंडपीठ ने शिक्षकों की ड्यूटी चुनाव कार्य में लगाने को जायज ठहराने वाले एकल पीठ के आदेश को सही जो है वो करार दिया। ये आदेश न्यायमूर्ति एम एन भंडारी और न्यायमूर्ति पीयूष अग्रवाल की खंडपीठ ने कौशाम्बी जिले में बेसिक शिक्षा परिषद के प्राइमरी स्कूल के अध्यापक शिव सिंह की विशेष अपील को निस्तारित करते हुए दिया। अपीलार्थी का कहना था कि वो प्राइमरी स्कूल में अध्यापक है, उसे और उसके साथ के अन्य अध्यापक को बीएलओ के रूप में चुनाव ड्यूटी पर लगाया जा रहा है, जो कि गलत है। कहा गया था कि अध्यापकों का काम पढ़ाने का है, चुनाव ड्यूटी करने का नहीं है। शिक्षकों से पढ़ाई के अलावा काम लेने से विद्यार्थियों की पढ़ाई जो है वो प्रभावित होगी। एकल पीठ ने अपने आदेश में कहा, कहा कि शिक्षकों को चुनाव ड्यूटी में लगाया जा सकता है, शिक्षकों को चुनाव ड्यूटी पर लगाया जाना गैर कानूनी नहीं है। कोर्ट ने कहा है कि उत्तर प्रदेश निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार नियमावली 2011 की धारा 37 शिक्षकों को चुनाव ड्यूटी लगाने की अनुमति देता है। कोर्ट ने कहा यह भी कि सुप्रीम कोर्ट ने भी election commission of India बनाम सेंट मैरीज मैरीज स्कूल के केस में फैसला दिया था कि शिक्षकों को चुनाव ड्यूटी में लगाया जा सकता है, तो उसी के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। अगली न्यूज़ है अध्यापकों से चुनाव ड्यूटी लेना गैर कानूनी नहीं, यहाँ पर भी वही लिखा है। एकल पीठ के आदेश के खिलाफ चुनौती दी गई थी पर उसे जो है वो गलत ठहराया गया। अगली न्यूज़ है स्टेनोग्राफर की परीक्षा में पकड़ा गया मुन्ना भाई, यहाँ पर प्रयागराज से न्यूज़ है। एसएससी स्टेनोग्राफर की परीक्षा के दौरान शनिवार को धूमनगंज पुलिस ने जो है वो फर्जी दस्तावेज बरामद किए, उसी के बारे में लिखा है। अगली न्यूज़ है यूपी बोर्ड 2022 की परीक्षा में 2021 वालों को भी मौका। प्रयागराज से न्यूज़ है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद ने वर्ष 2021 में बिना परीक्षा के प्रोन्नत किए गए जो परीक्षार्थी उनको वर्ष 2022 की परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया है। इसके पहले अंक सुधार परीक्षा कराकर उसमें शामिल होने का भी अवसर जो है वो दिया था।
अगली न्यूज़ है स्पेशल कट ऑफ 98 फीसदी जो है वो पार, नई दिल्ली से न्यूज़ है। दिल्ली विश्वविद्यालय ने शैक्षणिक सत्र 2021-22 के लिए स्नातक जो पाठ्यक्रम है उसमें दाखिले के लिए पांचवी कट ऑफ जारी की है, उसी के बारे में यहाँ पर लिखा है। अगली न्यूज़ है STAFF NURSE अभ्यर्थियों के ऑनलाइन आवेदन फंसे, नौकरी पर जो है वो संकट। प्रयागराज से न्यूज़ है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित STAFF NURSE जो है सिस्टर ग्रेड टू परीक्षा 2021 में शामिल अभ्यर्थियों की जो नौकरी है उस पर संकट मंडरा रहा है। आयोग की जो वेबसाइट है तीन दिन से काम नहीं कर रही, फॉर्म सबमिट ना कर पाने के कारण जो अभ्यर्थी है उनकी मांग है कि अंतिम तिथि जो है वो बढ़ाई जाए। अगली न्यूज़ है कंपोजिट विद्यालय में बनेगा किचन गार्डन बीएसए, यहाँ पर जो है कस्तूरबा गांधी विद्यालय का निरीक्षण करते बीएसए हैं, उसी के बारे में बताया गया। अगली न्यूज़ है खाते में जो है वो नहीं पहुँच पैसे, नहीं पहुँचे पैसे, कैसे खरीदारी, कैसे खरीदेंगे जूते और स्वेटर। ज्ञानपुर जो है न्यूज़ है आधार लिंक न होने और महीनों से खाता बंद होने से आई दिक्कत, शिक्षा विभाग ने सभी ब्लॉक से इसके संदर्भ में रिपोर्ट जो है वो मांगी है और सुधार का भी जो है वो मौका देंगे। अगली न्यूज़ है अंक सुधार के लिए प्रोन्नत हुए छात्र अगले साल दे सकेंगे बोर्ड की परीक्षा, कक्षा 10 और 12 जो है उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया जो हमने ऊपर आपको बताया भी। अगली न्यूज़ है ASSISTANT PROFESSOR भर्ती परीक्षा में सात अंकों की बुकलेट और ओएमआर में केवल छह बॉक्स। तो यूपीएचईसी की अव्यवस्था से परेशान रहे हैं अभ्यर्थी, पहली पाली में 73 और दूसरी पाली में 69 फीसदी जो है उपस्थिति देखने को मिली। सेकंड लास्ट न्यूज है इस वीडियो की कि चयनित 336 अभ्यर्थियों को विभाग आवंटित नियुक्ति का जो है वो रास्ता साफ। लखनऊ से जो है वो न्यूज है और यहाँ पर जो है वो आयोग ने सम्मिलित आशुलिपिक भर्ती जो है उसमें अभ्यर्थियों का जो आवंटन किया उसके बारे में बताया गया है। अगली और इस वीडियो की लास्ट न्यूज देखते हैं जो कि करंट अफेयर है। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करते रहिएगा कि टी ट्वेंटी विश्व कप का फाइनल आज होगा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच जो है रोमांचक मुकाबला होगा। टीम आप याद रख सकते हैं। और विश्व कप की ट्रॉफी दोनों टीमों ने अब तक नहीं जीती। इस बार दुनिया को क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट में नया चैंपियन मिलेगा। न्यूजीलैंड का यह पहला टी ट्वेंटी विश्व कप जो है वो फाइनल है। ये थे कुछ अपडेट। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल अवश्य ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।